Welcome to our channel Civil Inside. तो आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा हमारा कर्व्स। तो हम आज पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन। तो हम कर्व्स शुरू करेंगे। ये पूरी एक प्लेलिस्ट बने जिसमें हम कर्व्स का पूरा टॉपिक, पूरा चैप्टर कवर करेंगे, जिसमें हम सब पढ़ेंगे setting out of curve, Rankine formula, deflection angles का, हम सारे विद न्यूमेरिकल सब करेंगे। तो आज का जो हमारा वीडियो है उसमें हम सिर्फ इंट्रोडक्शन करेंगे। इस वीडियो लेक्चर में सिर्फ इंट्रोडक्शन होगी, ताकि आपको जब हम आगे अपने सेटिंग आउट कर्व्स करेंगे तो उसमें आपको कोई दिक्कत ना आए। तो अब देखो कर्व्स क्या होता है। सबसे पहले हम कर्व्स पढ़ते हैं। तो curves are generally used on highways and railways where it is necessary to change the direction of motion. देखो पहले से मैंने इसलिए लिख के रखा है क्योंकि इसमें मैं आपको साथ साथ लिखने का कोई फायदा नहीं था, इसमें पहले से लिख के रखता हूँ, आपका भी टाइम बचेगा, मेरा भी, और जल्दी से जल्दी आपका टॉपिक कवर होएगा। तो देखो कर्व्स क्या होते हैं, जो कि ना हमारे हाईवेज वगैरह या फिर रेलवेज पे जो हमारे यूज होते हैं, क्योंकि हमें डायरेक्शन चेंज करनी होती है। जैसे समझो हमें ऐसे जाना, अब इसके बाद इस तरफ जाना है, तो यहाँ पे जो बीच में ये ऐसे होते हैं इसे हम कर्व कह देते हैं, ठीक है ना, क्योंकि change the direction of motion, ठीक है, डायरेक्शन चेंज करने के लिए होता है। अब जो हमारे कर्व्स होते हैं ना वो तीन तरह के होते हैं, ठीक है ना। जो हमारे कर्व्स होते हैं वो तीन तरह के होते हैं। कौन से कौन से? देखो सिंपल कर्व्स, कंपाउंड कर्व्स और रिवर्स कर्व्स। देखो सिंपल, कंपाउंड और रिवर्स में ना बहुत ज्यादा चेंजेस है। आप सोचो कि सिंपल और कंपाउंड में या रिवर्स में थोड़ा थोड़ा अंतर है, तो नहीं। जैसे डायग्राम में मैंने आपको समझा रखा है, देखो जो हमारा सिंपल कर्व होता है ना उसका एक ही रेडियस होता है और एक ही कर्व होएगा, ठीक है ना। मतलब जैसे ये एक कर्व है तो इसका ये रेडियस देखोगे तो आर और आर, तो मतलब कि एक ही कर्व है, तो इसे हम सिंपल कर्व लेके चलते हैं, ठीक है ना। ये जो आर्क है, हमारी जो आर्क बनी है तो सिंपल एक ही रेडियस की है, ठीक है ना, तो इसे हम सिंपल कर्व बोलते हैं। जो हमारा कंपाउंड कर्व, अब हम सेकंड पे आते हैं, जो हमारा कंपाउंड कर्व होता है, तो कंपाउंड कर्व पे ना अगर आप इस डायग्राम में ध्यान से देखो ना, तो मतलब कि देखो एक आर्क ये है और एक अलग ये है, जिसका कॉमन ये टेंजेंट है, ठीक है ना। मतलब कि दो आर्क ऐसे जो जुड़े हुए हैं जिनका एक कॉमन टेंजेंट है, कॉमन पॉइंट ऑफ टेंजेंट। जैसे कि ये कॉमन पॉइंट ऑफ टेंजेंट है, ठीक है ना, एक इधर का एक इधर का, और इनका देखो रेडियस भी अलग अलग है, तभी रेडियस अलग अलग है। देखो R1 और ये R2, मतलब ये एक आर्क ये इतनी है और एक आर्क ये इतना है, तो मतलब ये कर्व जो हमारा है ये कंपाउंड कर्व है, क्योंकि हमारा इसका एक तो दो कर्व्स हो गए, ठीक है ना, ऊपर से एक पॉइंट ऑफ जो हमारा ये टेंजेंट है ये कॉमन है, और ऊपर से हमारा इसका रेडियस अलग है, ठीक है ना। तो ये डिफरेंस था सिंपल से कंपाउंड में। और जो कंपाउंड से रिवर्स पे आता है तो इसका डिफरेंस देखें। देखो अब जो हमारा रिवर्स कर्व है ना उसमें देखो क्या होता है, जैसे ये R1 देखो ये कर्व है, एक ये कर्व है, ठीक है ना, और एक ये कर्व है, एक ये और एक ये वाला कर्व है, ठीक है ना। जो ये कर्व है देखो इसका रेडियस R2 और इसका R1। अब ये रिवर्स क्यों कहलाता है? देखो जो इसका पिछले वाला कर्व है ना, मतलब कि जैसे हम ये वाला कर्व देख रहे हैं तो इसका पिछले वाला कर्व इसका ऑपोजिट होगा, ठीक है ना, विद कॉमन टेंजेंट, ठीक है ना। तो एक कॉमन एक टेंजेंट हो जाएगा, देखो इसका एक कॉमन टेंजेंट ये सारा ऐसे हो गया, ठीक है ना। तो इसका क्या फर्क है, देखो जो हमारा ये कर्व है ये इसकी शेप कुछ इस तरह है, इसकी शेप कुछ इस तरह है। लेकिन जो हमारा ये वाला कर्व है, यहाँ से ये पूरा ऐसे कर्व, ये वाला कर्व जो है इसकी शेप हमारी कुछ इस तरह है, लेकिन ये दोनों जॉइंट है, तो ये हमारे रिवर्स कर्व होते हैं, ठीक है ना, जिनका हमारा प्रीवियस कर्व ऑपोजिट डायरेक्शन में है और जिनका एक कॉमन टेंजेंट पॉइंट, कॉमन टेंजेंट हो, ठीक है ना, ये, ठीक है ना। तो ये से हम देखो ये R1, इस कर्व का रेडियस R1 और इस कर्व का रेडियस ये R2, ठीक है ना। तो ये हमारे कर्व्स की थोड़ी सी इंट्रोडक्शन थी। अब हम और पढ़ते हैं कि कर्व्स में थोड़ा जो हमें पूरे चैप्टर के अंदर लेके जाता है, ठीक है। देखो अब चैप्टर के जो हमारे अंदर लेके जाते हैं, देखो ये एक कर्व है, सिंपल कर्व। सबसे पहले हम सिंपल कर्व्स के बारे में थोड़ा पढ़ेंगे, उसके बाद हम कंपाउंड और रिवर्स पे, मतलब टॉपिक वाइज चलेंगे। तो अब जैसे एक सिंपल कर्व हमने देखो बना लिया, क्योंकि इनका रेडियस सेम है तो ये सिंपल कर्व अच्छे से हो गया ना, आपको समझ आ दिया। हम थोड़े से ना इनके ना वो पढ़ लेते हैं एलिमेंट्स, ठीक है ना, जो कि हमें बहुत जरूरत है ये चीजें पढ़ने की, जनरल है ये। तो देखो सबसे पहले हमारा बैक टेंजेंट है। देखो अब जो हमारा बैक टेंजेंट क्या होता है, देखो the tangent AT1 previous to the curve, जो हमारा एक कर्व है ना, ये कर्व, तो इससे जो प्रीवियस टेंजेंट है ये, इसे हम क्या बोल देते हैं, बैक टेंजेंट, ठीक है ना, इसे हम बोल देते हैं बैक टेंजेंट। देखिए बहुत जरूरत है, ये सारा कुछ आपको अच्छे से याद होना चाहिए, ये चीजें तो बहुत इंपॉर्टेंट है, बाकी जो अलग अलग होंगी वो आगे हम टॉपिक वाइज पढ़ते जाएंगे, ठीक है ना। तो अब हमारा अगला आता है देखो फॉरवर्ड टेंजेंट। अब जो फॉरवर्ड टेंजेंट होता है वो हमारा होता है T2B, जो कि हमारा फॉलोइंग the curve होता है। देखिए ये जो कर्व है ना, इस कर्व से जो पहले हो गया वो हमारा हो जाता है बैक टेंजेंट, ठीक है ना। और जो कर्व के बाद होता है, जो फॉलोइंग the curve, जैसे कर्व ऐसे खत्म हुआ तो इधर आ गया टेंजेंट, तो इसे हम कह देते हैं फॉरवर्ड टेंजेंट, ठीक है ना, जो यहाँ से यहाँ तक का टेंजेंट है T2B, ठीक है ना। अब हमारा आता है पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। अब पॉइंट PI और V, देखो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को हम PI लिखेंगे, मोस्टली हम PI लिखेंगे, V लिखेंगे, तो मैं बार बार पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन नहीं बताऊंगा आपको, आगे हम जो भी क्वेश्चन करेंगे उसमें सिर्फ मैं V mention कर दूंगा या फिर PI, तो आपको ऑब्वियस आपको पता होना चाहिए तो हमें क्या होता है ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। तो जहाँ पे वेयर टू टेंजेंट्स, देखो टेंजेंट्स हमारे मीट करते हैं, जैसे यहाँ से देखो AT1 ही पूरा ऐसे अगर हम इसको वो आगे से पूरा प्रोड्यूस करें और यहाँ से T2B को हम पूरा प्रोड्यूस करें, तो जहाँ पे पॉइंट को इंटरसेक्ट करेंगे उसे हम पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन बोलते हैं, ठीक है ना। दो टेंजेंट्स एक कर्व के जहाँ पे इंटरसेक्ट करें। तो पॉइंट ऑफ कर्व, देखो पॉइंट ऑफ कर्व क्या है, it is the beginning of the curve where the alignment change from tangent to curve. देखो पॉइंट ऑफ कर्व PC, हम इसे बोल देते हैं हम शॉर्ट फॉर्म PC। अब पॉइंट ऑफ कर्व क्या होता है, जहां से हमारा देखो जो कर्व होता है, जैसे जैसे ये टेंजेंट है, जैसे ये टेंजेंट है, टेंजेंट यहाँ से कर्व बनने की कोशिश करता है, यहाँ से देखो कर्व बन रहा है ना इस पॉइंट से, ये वाला पॉइंट जो है यहाँ से ऐसे कर्व बन रहा है, उसे हम बोलते हैं पॉइंट ऑफ कर्व। देखो अब आप पढ़ो तो it is the beginning of the curve, beginning of the curve where the alignment changes from tangent to a curve, ठीक है ना। तो ये हमारा पॉइंट ऑफ कर्व है। अब पॉइंट ऑफ टेंजेंसी क्या होता है, देखो पॉइंट ऑफ टेंजेंसी हमारा देखो होता है कि it is the end of the curve where the alignment changes from curve to tangent. ये हमारा इसका ऑपोजिट हो गया पॉइंट ऑफ कर्व का। तो मतलब कि देखो यहाँ से जब हमारा कर्व ऐसे आया तो एंड ऑफ कर्व है, तो यहाँ से हमारी अलाइनमेंट चेंज होती है कहाँ से, कर्व से टेंजेंट को, ठीक है ना। तो कर्व से टेंजेंट को, ये आपको अच्छे से समझ आ गया। अब हमारे एक होता है इंटरसेक्शन एंगल। देखो the angle delta, इससे हम एंगल हमेशा डेल्टा लेके चलेंगे, delta between the tangent AV produced and VB। देखो जो हमारा एक तो ये AV produce कर दिया आगे को, ठीक है, और यहाँ से जो हमारा VB है, जो इसमें ये वाला जो एंगल बना ना हमारा, ये डेल्टा होएगा, ठीक है ना। और आपको पता है अगर आपने सर्कल अच्छे से पढ़ा हुआ है तो यहाँ से ये वाला एंगल पूरा इक्वल होता है, ठीक है ना, ये भी हमारा पूरा डेल्टा होगा। अगर ये वाला डेल्टा है तो ये भी डेल्टा है। लेकिन जब ये ऐसे बीच में से क्रॉस करती है ना, ऐसे एक लाइन पॉइंट ये इंटरसेक्शन करती है, ठीक है ना, लॉन्ग कॉर्ड को अगर हम ये इंटरसेक्शन करती है तो इसे डेल्टा बाई 2 और डेल्टा बाई 2 हो जाते हैं। ये आगे आपको बहुत जरूरत पड़ेगी, इसलिए मैंने आपको ये चीज बताई है। और देखो दो तीन चीज और भी है जो मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं करी, वो क्या होती है, देखो ये हमारा होता है देखो लॉन्ग कॉर्ड, ठीक है ना, ये हमारा होता है लॉन्ग कॉर्ड, तो इसको हम एल से मेंशन करते हैं, ठीक है, एल से हमारा लॉन्ग कॉर्ड हो गया, ठीक है। ये हमारी कर्व लेंथ होगी पूरी, ये हम आगे अभी पढ़ेंगे। ये हमारी ये पूरी कर्व लेंथ, ये पूरी कर्व लेंथ होगी, ठीक है, ये हमारी टेंजेंट लेंथ होगी, ठीक है ना, ये वाली, ठीक है ना, हम इसे टी मेंशन करते होते हैं। तो अब हम आगे बढ़ते हैं थोड़े फॉर्मूलाज पे, जो कि आपको कहीं ये नहीं सोचना कि कहाँ से ड्राइव हुए कहाँ से आए, वो चीजें आपने कहीं नहीं पढ़नी, ठीक है ना, ना आपसे कहीं पेपर या एग्जाम वगैरह में पूछी जाएगी। तो सिंपली मैंने वो चीजें लिख रखी है। तो ये आगे हमारे सिंपल एलिमेंट्स, तो इसके लिए हमें ये डायग्राम की भी जरूरत पड़ेगी। तो देखो हमारा लेंथ ऑफ कर्व जो मैंने आपको बताया, हमारा लेंथ ऑफ कर्व क्या T1 C T2, मतलब कि T1 C T2। तो ये जो हमारा लेंथ ऑफ कर्व है, अगर हम ऐसे रखते हैं इसे, देखो तो ये हमारा जो लेंथ ऑफ कर्व आ गया, ये आपको अच्छे से क्लियर दिख रहा है ना। देखो जो हमारा लेंथ ऑफ कर्व आ गया T1 C T2, ठीक है ना। तो लेंथ ऑफ कर्व हमारा क्या आता है, देखो आर डेल्टा, जहां आर हमारा रेडियस है और डेल्टा हमारा ये वाला एंगल है, ठीक है ना, जो हमारा इंटरसेक्शन एंगल है। तो ये इन रेडियंस है, हम इन रेडियंस में बहुत कम आता है, ठीक है ना, बहुत ही कम आता है, तो हम इन डिग्रीज में करते हैं। तो इन डिग्रीज में आपको पता है पाई आर बाई 180 डिग्री हमारा हो जाता है, पाई बाई 180 डिग्री हो जाता है ना हमारा इन डिग्रीज में करे तो रेडियंस को, तो डेल्टा इंटू डेल्टा, तो ये रहेगा, ये इन डिग्रीज होता है। तो ये आपको याद करना है, ये चीजें आपको 6 फॉर्मूले हमेशा याद रखने हैं, ये आपको भूलने नहीं है, क्योंकि इनके बिना आप आगे कुछ भी नहीं पढ़ सकते कर्व्स का, ठीक है ना। तो लेंथ ऑफ कर्व जो हमारा T1 C T2 है, वो हमारा क्या होता है pi r by 180 degree into delta, जो कि हमारा इंटरसेक्शन एंगल है, ठीक है ना। अब हम देखते हैं टेंजेंट लेंथ, जो मैंने आपको टेंजेंट लेंथ बताई थी, देखो T1 से V, ये पूरी हमारी टेंजेंट लेंथ होती है, ठीक है ना कि यहाँ से T1 V ये होता है, ये हमारी चेनेज होती है, वो हम आगे पढ़ेंगे, तो वो अभी मैं आपको नहीं डिस्कस करता, तो वो हम आगे सेटिंग आउट कर्व्स में पढ़ेंगे। देखो ये T1 V ये होती है हमारी टेंजेंट लेंथ। अगर मैं पेन साइड पर रखूँ, देखो T1, T से लेके T1 से लेके V तक, T1 V, ठीक है ना। तो is equal to V2 T, तो वही सेम इधर है, देखो V और T2, ठीक है ना। तो ये और ये इक्वल होती है, ठीक है ना, ये और ये इक्वल होएगी सिंपल कर्व में, जो अभी ये है, ठीक है ना, सिंपल कर्व में इक्वल होएगी। जहाँ पे हमारा ये देखो, जहाँ पे हमारा ये चीज चेंज होता है, देखो ये देखो इसका तो सेंटर पर आ गया है ना, तो जो हमारा ये वाली चीज है ना ये सारी सेंटर पर होएगी। लेकिन देखो ये थोड़ा सा अलग है ना, सेंटर तो ये था लेकिन ये थोड़ा सा अलग है, तो वो कंपाउंड कर्व के लिए अलग हो जाएगा। तो अभी हम तो सिंपल कर्व पढ़ रहे हैं तो उसमें तो ये होएगा, ठीक है ना। अब इसका क्या होता है, हमारी r tan delta by 2, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है। टेंजेंट लेंथ क्या होती है, r tan delta by 2। आपको मोस्टली हर क्वेश्चन में रेडियस दिया होता है, डेल्टा दिया होता है, ठीक है ना। तो उससे आपको सिंपली देखो लेंथ ऑफ कर्व भी फाइंड कर सकते हो, टेंजेंट लेंथ भी फाइंड कर सकते हो। और अगला पार्ट हमारा जो आता है वो आता है हमारा लेंथ ऑफ लॉन्ग कर्व, ठीक है ना, लेंथ ऑफ लॉन्ग कॉर्ड, ठीक है ना। अब जो लेंथ ऑफ लॉन्ग कॉर्ड है वो हम एल से डिनोट करते हैं, और वो क्या होती है देखो T1 से T2, ये मैंने आपको बता दिया था कि T1 से T2 हमारी लॉन्ग कॉर्ड होती है, ठीक है ना। तो उसका क्या फॉर्मूला होता है देखो 2r sine delta by 2, 2r sine delta by 2, ये 2 से 2 मत काट देना, ठीक है ना। बहुत बच्चे ऐसी मिस्टेक कर सकते हैं क्योंकि ये जो साइन है ना एंगल का है। जैसे समझो अगर हमारा डेल्टा 60 डिग्री होता है ना, तो यहाँ पे हमारा साइन हम 30 डिग्री लेते हैं क्योंकि डेल्टा बाई 2 हो जाता है, ठीक है ना। तो ये उसमें है, इसको 2 से 2 ऐसे कैंसिल मत करना, इसलिए मैंने अलग से लिखा हो, नहीं तो मैं खुद ही ना कर देता। तो ठीक है, अब देखो एपेक्स डिस्टेंस, अब हम थोड़ा सा ऐसे को आते हैं। अब आप देखोगे एपेक्स डिस्टेंस, ठीक है ना, आपको अच्छे से दिख रहा है ना। तो ये एपेक्स डिस्टेंस, अब एपेक्स डिस्टेंस क्या होता है देखो C से V, C से V ये हमारा एपेक्स डिस्टेंस होता है, याद रखना आपको। ई से हम इसको लिखते हैं, मेंशन करते हैं, C से V, ये आपको सब याद होना चाहिए। 6 चीजें तो प्लीज अच्छे से याद कर लेना अगर आप मेरी पूरी प्लेलिस्ट देखोगे आगे, नहीं तो आपको ये पता तो वेल एंड गुड, अगर नहीं पता तो आप अच्छे से देख लो। तो C से V हमारा एपेक्स डिस्टेंस होता है, तो उससे हम क्या बोलते हैं देखो आर ब्रैकेट में secant delta by 2 minus 1, ठीक है ना, r secant delta by 2 minus 1, इसका फॉर्मूला ये होता है एपेक्स डिस्टेंस का, ठीक है ना। कहीं कहीं यूज होता है, मोस्टली कम ही यूज होता है। जो हमारे सबसे ज्यादा यूज होने वाली चीजें है ना वो हमारी ये तीन चीजें ही है, तीन और ये डेजिग्नेशन ऑफ कर्व, ठीक है, ये समझाता हूँ, ये तीन चीजें हमारी मोस्टली यूज होती है। तो अभी हो गया हमारा। तो हमारा आता है मिड ऑर्डिनेट। देखो मिड ऑर्डिनेट ना हमारा क्या होता है CD, ये भी बहुत यूज होएगा आपका मिड ऑर्डिनेट, मतलब आपका सेटिंग आउट कर्व्स में, फॉर्मुलाज वगैरह में, उसमें क्वेश्चंस वगैरह में तो आपको शायद कम यूज हो। तो मिड ऑर्डिनेट, देखो मिड ऑर्डिनेट को ना हम ना वर्स्ट साइन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम, वर्स्ट साइन, वर्स्ट साइन, ठीक है ना, वर्स्ट साइन भी बोलते हैं क्योंकि साइन का ऑपोजिट होता है ये, थोड़ा सा वो अलग सा अलग थ्योरी है, वो हम नहीं करते हैं यहाँ पे। तो जो हमारी वर्स्ट साइन होता है वो हमारा मिड ऑर्डिनेट होता है, क्योंकि मोस्टली क्वेश्चन में मैंने देखा है बुक में बुक वगैरह में और एग्जाम्स में भी, जहाँ पे हमारा वर्ड साइन लिख देते हैं, मिड ऑर्डिनेट नहीं लिखते, क्योंकि इनका बहुत आगे यूज होता है, ठीक है ना। तो इसमें जो हमारा मिड ऑर्डिनेट है CD, उसका फॉर्मूला क्या होता है, देखो R 1 minus cos delta by 2, ठीक है ना। ये फॉर्मूला आपको याद करना है, आर ब्रैकेट में 1 माइनस कॉस डेल्टा बाई 2, ठीक है ना। अब डेजिग्नेशन ऑफ कर्व, देखो डेजिग्नेशन ऑफ कर्व इस डायग्राम से कोई रिलेटेड नहीं है। देखो जो हमारा डेजिग्नेशन ऑफ कर्व है ना, वो क्या होता है, देखो जैसे ये ऐसा हमारा ऐसे बना, ठीक है, कर्व, ये हमारा ऐसे कर्व बना, ठीक है ना। अब जिसका रेडियस निकालना, डेजिग्नेशन ऑफ कर्व का मतलब क्या होता है, रेडियस, ठीक है ना, रेडियस are यहाँ पर रेडियस है, ठीक है। और जो हमारा ये एंगल है, डिफ्लेक्शन एंगल, ये डी, ये डी डिफ्लेक्शन एंगल है, ठीक है। हम हर बुक में डी दिया हुआ है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे थीटा वगैरह मेंशन नहीं करा। तो हमारा रेडियस तो देखो मीटर्स में आएगा, ठीक है ना। तो जो हमारा ये मोस्टली ना हमारा 100 फीट के लिए लेके चलते हैं हम, ये हमारा जो कर्व लेंथ होती है ना, हम इसको 100 फीट के लिए लेके चलते हैं, तभी हमारा 5730 बाई डी आता है, ठीक है ना। तो ये आपको नहीं देखना, मतलब आपको ये पढ़ना की जरूरत नहीं है कि कहाँ कहाँ से हमारा ये ड्राइव हुआ है। तो सिंपल आपको याद करना है, डेजिग्नेशन ऑफ कर्व क्या होता है, रेडियस ऑफ कर्व ही होता है, जो कि हमारा होता है 5730 बाई डी। डी यहाँ पे हमेशा याद रखना डायमीटर नहीं है, कभी भी इसको डी डायमीटर मत लेके चलना, हर बुक में डी दिया हुआ है, इसलिए मैंने आपको डी करा, नहीं तो मैं तो अपने हिसाब से थीटा कर देता, अल्फा बीटा कुछ भी कर सकता था। तो ये हमारा डी is in degrees, तभी मैंने यहाँ पे मेंशन करा डी is in degrees. तो ये हमारी जो 6 चीजें है ना, ये आपको अच्छे से याद होनी चाहिए, ठीक है ना। ये फॉर्मूले अब आप याद कर लो, अगर आप मेरी ये पहली वीडियो देख रहे हो तो आगे जब हम पढ़ेंगे सेटिंग आउट कर्व्स में तो आपकी ये सारी चीजें यूज होंगी, ठीक है ना। तो ये था हमारा पूरा इंट्रोडक्शन ऑफ कर्व्स, ठीक है। अगर आपको ये अच्छा लगे और आगे आपने प्लेलिस्ट देखनी है तो प्लीज हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो thank you for watching.